जिस थाली को खाने का बार बार मन करे, ऐसी राजस्थानी थाली जो कि खाने में भरपूर पौष्टिक और स्वाद में लाजवाब है। बनाने का तरीका बहुत ही सरल और बहुत कम समय में बनाने के अचूक तरीके आपको इस थाली का दीवाना बना ही देंगे। झटपट आज इस थाली को घर में ट्राई करिए, मेहमानों के लिए बनाइए और देखिए मेहमान आपसे रेसिपी ज़रूर पूछेंगे। चलिए बनाना शुरू करते हैं। पकौड़ी वाली कढ़ी बनाने के लिए पकौड़ी के लिए एक कप बेसन, चुटकी भर हल्दी और उसमें डाली चुटकी भर अजवाइन वन फोर टीस्पून। साथ ही में आधी चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर डाला है और आधी चम्मच इसमें नमक डाला है हिसाब से। साथ में तीन हरी मिर्चें बारीक कटी हुई और आधी चम्मच मैंने ग्रेट करके कद्दूकस करके अदरक का डाला है और वन फोर्थ कप पानी से मैंने बैटर बनाया है। एक कप बेसन में वन फोर्थ कप पानी और चार मैंने इसमें मीडियम कटे हुए स्लाइस में अनियन डाले हैं और बारीक कटा धनिया डाल के इस तरीके से छोटे छोटे आकार में एकदम तेज़ गरम तेल में पकौड़ियों को तल लेंगे। देखिए पकौड़ी एकदम ब्राउन हो जानी चाहिए इस तरीके से। बहुत ही स्वाद और क्रिस्पी पकौड़ियाँ बनती हैं। कढ़ी की पकौड़ी ऐसे ही बनती है। अनियन पकौड़े जो बनते हैं भजिया, वो बिल्कुल अलग तरीके से बनते हैं। दो कप मैंने इसमें दही लिया है। अगर दही खट्टा ना हो तो मैं बताऊंगी क्या करना चाहिए। वन फोर्थ कप इसमें डाला बेसन और तीन कप इसमें मेजरिंग कप से नाप के पानी डाल दिए हैं। बराबर क्वांटिटी में सब कुछ है। मिक्सी में फेंट लिया। ये देखिए कढ़ी की छाछ बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। बिल्कुल इसी तरीके से बनती है पकौड़ी की कढ़ी। अब इसमें हमने घी लिया है कुकर में, वन फोर्थ कप देसी घी लिया है और उसमें Dana Methi डाली मैंने चुटकी भर वन फोर्थ टी स्पून और चुटकी भर डाली काली मिर्ची। साथ में क्लोव्स मैंने लौंग के डाले हैं और दो कश्मीरी लाल मिर्ची को तोड़ कर डाला है। अच्छे से भून लेंगे। एक बड़ा चम्मच जीरे का डाला है इसमें, हींग का डाला है चुटकी भर वन फोर टी स्पून और एक चम्मच इसमें राई का डलेगा मस्टर्ड सीड्स और एक तोड़ के तेज पत्ता डाल के थोड़ा सा भून के ब्राउन कर लेंगे। दो बड़े चम्मच कटी हुई हरी मिर्ची के और धनिया के डाले हैं, इसे भी अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए अच्छे से भून लीजिए, जितना अच्छा मसाला भुनेगा स्वाद अच्छा आएगा। एक चम्मच कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर का डाला है इसके अंदर एक चम्मच और दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची के डाले हैं। आधी चम्मच इसमें अमचूर का डाला है। अगर दही खट्टा ना हो तो आप इसमें अमचूर या फिर आप इसमें नींबू का रस ऐड कर सकते हैं। एक चॉप करके मैंने एक चम्मच अदरक का डाला है, चॉप करके या कद्दूकस करके डाल के देखिए मसाला अच्छे से भून लिया है। छाछ जो हमने रेडी करी थी वो कुकर में डाल दी है। कुकर में बनाना एकदम सेफ होता है, बहुत झटपट और जल्दी कढ़ी बन के रेडी हो जाती है और नॉर्मली से भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। ट्राई ज़रूर करिए क्योंकि कम समय में कढ़ी बन जाती है। चुटकी भर इसमें हल्दी डाली है जो कि ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। नमक डाल दिया करीब एक चम्मच। अच्छे से देखिए मिला लिया, कुकर का ढक्कन बंद करके करीब 10 मिनट तक एकदम स्लो फ्लेम पे पकाया है और इसमें चार पांच सीटियाँ आ जाती हैं। ये देखिए कढ़ी एकदम बनके बढ़िया कड़ी, स्वादिष्ट कड़ी बनके तैयार है। एक बार कुकर में बनाकर देखिए, इसमें गर्मा गर्म कड़ी में पकौड़ियाँ डाल दीजिए और कड़ी को साइड में रख दीजिए। कड़ी बिल्कुल रेडी है, पकौड़ियाँ थोड़ा सा कड़ी पी के गाढ़ी हो जाएंगी। ये देखिए, अब मैंने ये भुजिया बनाई है मूली की। इसमें कुकिंग ऑयल डाला कुकर के अंदर, साथ में जीरा डाला एक बड़ा चम्मच और इसमें डाला हींग का वन फोर्थ टीस्पून। दो मैंने इसमें चम्मच अदरक कद्दूकस करके डाले हैं, एक चम्मच कचरी का पेस्ट या कचरी पाउडर जो कि राजस्थान में मिलता है, अमेज़ॉन पे अवेलेबल है कचरी पाउडर, और बारीक कटी हुई बहुत सारी हरी मिर्चें डाल दी क्योंकि ये थोड़ी चटपटी बनती है। वन फोर्थ टीस्पून हल्दी, चुटकी भर हल्दी और दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और एक बड़ा चम्मच धनिए का पाउडर इसमें डाला। आधी चम्मच इसमें जाएगी अजवाइन का और अच्छे से देखिए मसाले को भून लीजिए। साथ में दो बारीक कटे हुए टमाटर डाल के अच्छे से तेज़ आंच पर एकदम ऑयल छोड़ने तक टमाटरों को पका लीजिए। एकदम बढ़िया ऑयल छूट जाना चाहिए टमाटर का, तब जाके सब्ज़ी डालेंगे। और इसमें अमचूर डाला आधी चम्मच, गरम मसाला वन फोर्थ टी स्पून डाला है और अच्छे से ये भी पका लीजिए। खट्टी बहुत ही चटपटी सब्ज़ी बनती है मूली और मूली के पत्ते की, जो कि बहुत पॉपुलर है बाजरे की रोटी के साथ राजस्थान में। ये देखिए अच्छे से मसाला भुन चुका है, इसमें डालेंगे कसूरी मेथी दो बड़े चम्मच और इसे भी मिला लेंगे। अब इसमें मैंने बारीक कटी हुई मूली, दो बड़े मोटी साइज़ की मूली दो कप के आसपास काट के और उसके पत्ते करीब दो कप इसमें डाल के अच्छे से मिला लीजिए। जो मूली के साथ पत्ते आते हैं हमने इसमें वही ऐड किए हैं, दो मूली पत्ते समेत लेकर ऐड करिए। एक चम्मच इसमें नमक जाएगा स्वाद के अनुसार और अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, मूली में इतना पानी होता है कि आराम से कुकर में पक जाती है। एकदम स्लो फ्लेम में पाँच से छः सीटी हमने ले ली। एक कुकर में हमने कढ़ी चढ़ा दी, एक कुकर में हमने मूली की सब्जी चढ़ा दी है। देखिए बनके बिल्कुल तैयार है। पाँच से छः सीटी इसमें लगती है, अच्छी गलनी चाहिए तब जाके स्वाद अच्छा आता है। देखिए मूली बहुत अच्छे से गल चुकी है और बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी है। एक बार ज़रूर ट्राई करिए घर पे। चलिए बाजरे की रोटी बनाने के लिए मैंने एक कप बाजरा लिया है। अच्छा सा फ्रेश चक्की वाला पिसा हुआ बाजरा लीजिए, नहीं तो बाजरे में कड़वापन आता है पैकेट वाले में। वन फोर्थ चम्मच मैंने इसमें नमक का डाला। एकदम तेज़ खौलता हुआ, तेज़ गर्म पानी उबलता हुआ डालेंगे। चम्मच से आटा लगा सकते हैं अगर आप पानी आपको हाथ से गर्म लगे या ग्लव्स पहन के। ये देखिए आटे के अंदर एक कप आटे में वन फोर्थ कप से थोड़ा सा कम पानी लगता है। हाथ से हथेली से मत कर अच्छे से देखिए आटा लगाएंगे और एकदम परफेक्ट रोटियां बनती हैं। मेजरमेंट देख लीजिए, एक कप आटे में वन फोर्थ कप से थोड़ा कम पानी, थोड़ा सा सूखा आटा लगा के देखिए आटे को रोल कर लेंगे। कंसिस्टेंसी ये होनी चाहिए आटे की, न ज़्यादा सख्त न ज़्यादा सॉफ्ट।
ये देखिए, एक कप आटे में दो रोटी हम बनाएंगे। एक पेड़ा हमने ले लिया, दो में डिवाइड कर लिया था एक पेड़े को, और इससे दो रोटी बनती है एक कप बाजरे के आटे में। हाथ से इसे फ्लैट करना है, सिंपली कुछ भी नहीं करना है, साइडों से दबाते हुए इस तरीके से। और ख़ास बात यह है, आपको जितना मर्जी पतला करना है आप पतला कर लीजिए, लेकिन साइडों से जो कॉर्नर्स होते हैं ना वो अच्छे से सील कर दीजिए, क्रैक्स नहीं होने चाहिए वरना रोटी अच्छी नहीं बनेगी। ये देखिए, साइडों से घुमाते हुए रोटी को इस तरीके से फिर बाद में दबा दीजिए। रोटी नीचे से चिपकनी नहीं चाहिए। आपके फ्लैट सरफेस पे अच्छे से आटा भुरक लीजिए। गरम गरम तेज़ गरम तवे पे ये रोटी आप डाल दीजिए इस तरीके से, और उसके ऊपर थोड़ा सा पानी के छींटे दे दीजिए इस तरीके से। बहुत ही आसान तरीके से मैंने ये रोटी बनाई है, आप घर में ज़रूर ट्राई करिए। परफेक्ट रोटियां बाजरे की आपकी भी बनेगी। सावधानी से रोटी को पलट लीजिए। अब जिस साइड हम पानी लगाते हैं तवे पे वो साइड चिपकता है। जैसे जैसे रोटी सिकेगी अपने आप रोटी तवे को छोड़ देगी। ये देखिए, बहुत ही आराम से इंतज़ार करिए, रोटी ने तवे को छोड़ दिया और उसे पलट दीजिए। ये देखिए, आप चाहें तो तवे पे रोटी सेक सकते हैं या फिर पापड़ वाली जाली जो होती है पापड़ सेकने की, उस पे रोटी को रख के कॉर्नर्स पे से अच्छे से रोटी को सेक लीजिए। कॉर्नर्स जो होते हैं ना वो सिकना ज़्यादा ज़रूरी होता है और बीच में से तो वो सिकी जाती है। देखिए, रोटी एकदम परफेक्टली सिक के तैयार हुई है, एकदम पतली रोटी, खूब सारा घी लगा के इस तरीके से घी लगाया जाता है रोटी के ऊपर, जिससे अंदर तक घी चला जाए। देखिए रोटी कितनी पतली और एकदम क्रंची, ऊपर से कुरकुरी, परफेक्ट रोटी बाजरे की तैयार हुई। दो लेयर में ये रोटी डिवाइड हो जाती है, इतनी गजब रोटी बनी है। ज़रूर ट्राई करिए, बाजरे की रोटी बहुत ही हेल्दी होती है और आपको ये ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। दो रोटी हमने ली चूरमा लड्डू बनाने के लिए। दो बाजरे की रोटी सेम साइज़ की लेके अच्छे से मिक्सी में तोड़ के हमने डाल दी। एकदम ठंडा जब हो जाए तो उसका पाउडर बना लेंगे मिक्सी के अंदर इस तरीके से। ये पाउडर बन गया है बाजरे की रोटी का। अब इस बाजरे की रोटी के चूरे को ना थोड़ा सा घी में सेक लेंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छा स्वाद आए लड्डुओं का। ये लड्डू खाने में भयंकर स्वाद लगते हैं। वन फोर्थ कप घी डाल के आप ये बाजरे का चूरा जो है इसे अच्छे से भून लीजिए करीब पाँच से छः मिनट स्लो फ्लेम पर। सात आठ मिनट भी भून सकते हैं। ये देखिए अच्छे से घी इसमें जाना चाहिए, घी बहुत अच्छे से डालिए जिससे कि स्वाद अच्छा हो। ये लड्डू खाने में इतने टेस्टी लगते हैं कि सर्दियों के सीज़न में इसे आप ज़रूर खाइए। आपके हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं, घुटनों के दर्द के लिए, ओवरऑल बाजरा जो होता है बोन्स के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें दो बड़े चम्मच मैंने मगज के डाले हैं, कोई से भी बीज, खरबूजे, मतीरे के और काजू। साथ में डाला है इसमें सौंठ का पाउडर और काली मिर्ची का पाउडर आधे आधी चम्मच, और पिस्ता तोड़ के डाल दिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आप जो मर्ज़ी इसमें ऐड करना चाहते हैं ऐड कर लीजिए।
डायरेक्ट ड्राई जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं वो मैंने इसमें ऐड कर दिए हैं। दो बड़े चम्मच किशमिश का भी डाल दिया है। ड्राई फ्रूट्स को ज़रूरत नहीं है कि तेल में या घी में भूना जाए, डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। इसमें खोपरा डाल दिया है मैंने वन फोर्थ कप। बहुत ही अच्छा स्वाद आता है बाजरे के साथ खोपरे का और किशमिश का। सारे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। देखिए काजू डाला है, मगज डाला है, पिस्ता डाला है, खोपरा डाला है, किशमिश डाली है। अब इसे थोड़ा सा जब ये गर्म होता है तभी इसमें हमने गुड़ का बूरा मिला दिया है। आप चाहें तो इसमें बूरा जो गुड़िया शक्कर होती है वो मिला सकते हैं, या फिर पाउडर चीनी मिला सकते हैं, या फिर खजूर का पेस्ट इसमें आप मिला सकते हैं, या फिर गुड़ तो आप इसमें मिला ही रहे हैं। तो ये देखिए इस तरीके से इसके लड्डू बांध लेंगे। मीठा आप जो इसमें रखना चाहें, डायबिटीज़ है तो खजूर का पेस्ट इसमें मिला सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से हाथ पे घी लगा के इसके लड्डू बांध लेंगे। जीरा मटर राइस बनाने के लिए एक बड़ा चम्मच घी का लिया है, अच्छे से गर्म कर लीजिए कढ़ाई में घी डाल के और एक चम्मच जीरा डाल के ब्राउन कर लीजिए। देखिए जीरा अच्छे से ब्राउन हो गया है। तोड़ कर लाल मिर्ची डाल दी, सूखी वाली कश्मीरी मिर्च, और इसमें जाएगा बारीक कटा हुआ धनिया और बारीक कटी हुई बहुत सारी हरी मिर्च और आधा कप उबला हुआ मटर या फ्रोज़न मटर डाल के थोड़ा सा करीब आधा से एक मिनट भूनने के बाद नमक डाल के थोड़ा सा आधा मिनट और भून लीजिए। उसके बाद एक कप इसमें बॉइल्ड राइस का मैंने डाला है। बॉइल्ड राइस मैं ऑलरेडी बनाना बता चुकी हूँ। कश्मीरी पुलाव में, ब्राउन राइस में, जीरा राइस में आप बिल्कुल उसी तरीके से उबाल लीजिए। इस तरीके से देखिए राइस बिल्कुल बन के रेडी है। धनिए से गार्निश करिए और कढ़ी के साथ गर्मा गर्म पुलाव सर्व करिए। खाने में ये भी बहुत टेस्टी लगते हैं। मेरे प्रीवियस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी। अब ये थाली बिल्कुल तैयार है, इसे आप घर में ज़रूर ट्राई करिए। मैंने बहुत ही सरल तरीके से इस थाली को बनाया है। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करके आप मुझे बता सकते हैं और अपने कमेंट्स के द्वारा आप मुझे कई सारे सजेशंस दे सकते हैं। आपके सजेशंस पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। और अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहें मैं कब वीडियोस अपलोड करती हूँ। इस थाली को घर में ज़रूर बनाइए। नमस्ते।